नमस्कार दोस्तों मैं दीपक आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने ही यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है फिंट्यूबर फिंट्यूबर एक ऐसा चैनल है जहांपा आपको इन्वेस्टमेंट फाइनेंस और स्टॉक मार्केट के लेटेड डेली अपडेट्स मिलते रहते हैं तो मेक शूर करें कि आप इस चैनल को तुरेंट प्रवाव से सब्सक्राइब कर लें तो चलिए दोस्तों फर्दर डिले ना करते भी वीडियो को स्टाट करते हैं आज चार परसंट ये सेयर गिर गया रिजल्ट आने के बाद में तो ये गिरने का रीजन क्या है तो उसी चीज़ को हम आज जानने के पोस्त करेंगे तो जी हाँ हम बात कर रहे हैं Howell's Company के बारे कल Howell's के market closing के बाद में number आये थे तो काफी अच्छे number थे, outstanding number थे लेकिन आज जब market खुला तो Howell's का जो share है 4-4.5% का जो है अभी closing के time पर 4-4.5% जो है Howell's के share में गिरावट होगी तो क्या करना है अभी हमें Howell's में भाईया मौका है सबसे बड़िया मौका है खरीदो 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 यह मौका है accumulate करने का यह nominal सी profit booking है इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है मैं इसका company का potential भी आपको बता देता हूं थोड़ा सा और लोग किस वज़ा से panic माँ आके इस company के share को sale कर रहे हैं वो भी माँ आपको बता है इस company का potential है काफी काफी ज़्यादा anti-China sentiment जब से इंडिया में हुआ है तो यह जो इंडियन company है electronic and electrical की तो इन company को सबसे ज़्यादा benefit होने वाला है क्योंकि electronic and electric का इस ज़्यादा जो इंपोर्ट होता है चाइना से यही सामान ज़्यादा इंपोर्ट होता है तो इसकी beneficiary तो यही company रहने वाली है बस और आने वाले time में इस company का export भी काफी ज़्यादा होएगा इस industry का इंडिया बनने वाला है तो इस industry के बद बनेगा यह आप manufacturing industry and electronic and electrical industry इसका भी काफी ज़्यादा role रहेगा इसमें अभी अमारे यहाँ पर अगर देखा जाए तो production कुछ भी नहीं है और population अमारी चाइना के बराबर ही है बलकि चाइना से भी उपर जाने वाले हैं अभी हम लोग तो कितना production यहाँ पर हो सकता है यह अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता कोई जिस rate पर चाइना करके देता है उ and power बराबर है इंडिया के पास बनी और पूरे वर्ल्ड की डिमांड जो है केला इंडिया complete कर सकता है इस चीज़ को तो काफी potential है इस company के अंदर में यह मानलो आपका हजार रुपे का अभी सेयर है तो इसकी मैं यह कह सकता हूं कि 10,000-20,000 तक भी यह सेयर को स्टैम में जाने कि capability रखता है इतना scandal of potential है इसके business की बात करें तो हावेल्स को कौन नहीं जानता है सब कोई जानता है हावेल्स के fan आते है हावेल्स का microwave हो गया सारे जितने भी electronic item होते है घर में यूज करने वाले सारे यह company मनाती है mixer vendor हो गया इसकी website पर आप जाके go through कर सकते हैं इसकी website पर सा security solution हो गया solar हो गया industrial के यह product है consumer के product की बात करें fan, lighting, appliances, switchgear, water heater, flexible cable, air cooler, pump, personal grooming, water purifier, solar मतलब grooming से लेके पूरा bulbing वगयरा सारी चीज़े बनाती है और e-store वगयरा भी अपना खोल के बैठी है देखो अभी e-commerce में भी companies वे अपने product खुझ sale कर लिए एक तरीके से यह भी देख लिजी आप आईए चलते हैं चार्ट पर क्या हुआ था आज यह देखते हैं सुबह market यहाँ पर जिस टेम पर खुला यह share और 1070 तक मतलब ही 1070 की level पर खुला और गिरते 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 साम तक 1028 रुपे पहुंच गया एक 1028 पर इसने closing दे आज चार परसंट जो है नीचे गिरके close वा और यह पता जो closing जो बेचने वाले यह कौन है retail investor बेच रहा है इनको कोई institution वगेरा बेच नहीं रहा है अभी volume देख रहे हो कम बिल्कुल भी नहीं आ रहे volume नीचे institution वगेरा कोई investor बेच रहे है इसको नीचे लाए जा रहा है या तो operator है कोई न कोई तो बात है या तो nominal profit booking है मैं तो यही कहूंगा कि nominal यह जो है profit booking है profit booking के चक्कर में लोग इसको बेच रहे है और अगर बेच रहे है न तो अभी भी एक buy करने लाए गया नहीं तो इसका strong support प 766 पर काफी टाम इसने support लिया यहाँ पर देखें ऋपर ङया फिर बार इस ने support लिया फिर उपर गया फिर उपर गया पर नीचे गिरा यहां सपोर्ट लेके फिर उपर गया फिर यहां लेके फिर और पर गया मतलब काफी टैम जो है multiple time का ही support है बहुत मजबूत support है इसका यह तूटने वाला है तूटेगा तो यहां तक भी पहुंच जाए बहुत बड़ी बात है यह तो उपर सही लोग भाई करना चालू कर देंगे इसको जब इसकी reality समझ मा आएगी लोगों को एक्च्वल मैं अभी हो क्या रहा है वह मैं बता रहा हूं किस वज़े से जोए लोग इसको बेच रहे हैं अगर कोई पैनिक में आके भी बेच रहा है तो वज़े मैं बताता हूं लेकिन जोए operating profit जोए इसका flatter है यानि कि nominal size का थोड़ा थक कम होगा है इंट्रेस वगेरा इसने ज्यादा पे किया हूँ है यानि कि debt ज्यादा आगे है इस company योपकर 15% जो था इंट्रेस ज्यादा इसने पे किया हूँ है compare to December का quarter exceptional item होगेरा कुछ नहीं consolidated net profit इसका 350 से 300 करोड हो गया यानि कि interest ज्यादा पे किया और margin भी इसके कम थे 16-15% margin होए इसके तो margin कम थे interest ज्यादा पे किया इवंदो sale ज्यादा हूई इसकी बावजूद उसके profit नहीं कर पाई company ज्यादा profit इसने जो है 50 करोड कम किया ये quarter में और reason भी बताता हूँ last का जो December का quarter था 2020 का वो festive season था एक तो ठीक है उस time पर marketing होगेरा कि कोई जरुवत नहीं पड़ती marketing की कोई जरुवत नहीं पड़ती तुम्हारा product जो है दिवाली के लिए हो या फिर Christmas के लिए हो या फिर कोई other festival हो उसके लिए लोग line लगाके लेते हैं तुमको टीव में advertisement देने की जरुवत नहीं है या अपने Google Ads पर एड वगयर डालके इस चीज़ की जरुवत नहीं है तुमको कि एड करो तो उसके बाद में automatic client आते लेकिन जन्वरी के quarter में जन्वरी से मार्च का जो quarter होता है इसमें advertisement करना पड़ता है क्योंकि यह फैस्टी सीजन नहीं है लोग उने जो लेना था हो ले लिया अभी पैसा आ गया company के पास में तो अभी वो invest करेगी उस पैसे को तो इस तरीके का रहता है अगर इंट्रेस ज्यादा पे किया हुआ है इसका रीजन यह हो सकता है कि जो पिछले साल का lockdown था पिछले साल का जो lockdown था उस lockdown की हो जैसे company को करजा लेना पड़ा और करजा जो है वो interest वेगरा पे नहीं कर पाई एक आत quarter में क्योंकि उस time पे production हो नहीं पा रहा था sell हो नहीं पा रह मार्केट में कोई product बेचना तो छोड़ो आना जाना भी allowed नहीं था कुछ time तक तो ऐसी situation थी प्रेने चलने रही थी कुछ नहीं transportation बन था तो उस वज़य से उस time पे interest पे नहीं कर पाई तो वो वज़य हो सकती है कि यह quarter में इसको interest पे करना पड़ रहा है तो इस चीज को business model है A1 category का business model है तो चलिए अब return की बात करते हैं एक साल में sensex की बात करें तो 63% का return दिया है electronic and electrical sector से यह company belong करती है तो इस sector ने सबसे अच्छे मतलब बहतरीन result दिया है या तो ID sector ने दिया है या तो फार्मा sector ने दिया है और एक और दो sector ऐसे जिन्होंने unbelievable performance किया हुआ है cement sector ने भी काफी अच्छा perform किया तो metal ने काफी अच्छा perform किया पूरे sector मतलब एक सांच चलता है यह ऐसा sector है तो अगर इसके एक दिन के return की बात करा तो minus 4% minus में हुआ है और एक week में इसने 3% का return दिया है एक महिने में इसने 2% का return दिया है एक तीन महिने में इसने 10% का minus में return दिया है और 6 महिने में इसने 24% का return दिया है यह तिल डेट में इसने 12% का return दिया है एक जनवरी से अप्टक एक साल में इसने 120% का return दिया है दो साल में इसने 35% का return दिया है तीन साल में इसने 96% का return दिय पांस साल में इसने 181% का रिटन दिया यानि कि पांस साल से लगबग लगबग यह consolidate कर रहा है इस यह अभी इसका जोए यह फटने वाला है अब बताऊंगा आपको कैसे और 10 साल में इसने 12 Joy caffeine का रिटन दिये 1246 भोले तो 12.5 गुना इसने आपका पैसा किया दस साल में अगर आप इस टाइम मां अगर ही नहीं भी चला कोई बात नहीं 10 साल में अगर में दस गुना रिटन दे दिया, बारे गुना रिटन दे दिया, तो क्या दिक्कत है, ज़रूरी नहीं है, हर साल हो दो-दो परसन के रिटन, मतलब आपका सेर डबल-डबल करके दे, वो हो सकता है, फ्लैट ही रहे और एक बार, दस साल बाद मां आपको उतना ही रिटन दे दे से, FNCG का प्रांड नहीं है, ITC, ITC मतलब Indian Tobacco Company, उसका जो मेन कोर बिजनस है, वो सिगरेट का है, सिगरेट का बिजनस अभी चल नहीं रहे, सारे पानकों के बंद हुए पड़े, और इसके अलावा होटल का उसका बिजनस है, 60-70% रेवन्यू उसका होटल और सिगरेट के आता है, तो ऐसे में चलेगा कैसे, लेकिन जब चलेगा चलेगा लेके रखना है उसको बस, आज नहीं कल, कल नहीं परसों, परसों नहीं 2 साल, 3 साल, 4 साल बाद जब भी आएगा, सीधा सीधा उसका 7-8 गुना रिटन आएगा, ये मेरे से लिखवा के ले लो, अब ये हम इ 2020 तक का टाइम है, समझेगा, इस चीश को ध्यान में रखेगा, इस चीश से लेके काफी ज़्यादा चीजें इस टॉपिक पर में बताऊंगा इसी में, तो वो चीजें क्लियरिषाई हों गया आगे आपके दिमाग में, और ये जो टाइम है, ये अप्रेल 2020 से मार्च 31-2021 त इसने दंदा करती थी ये कंपनी 9,440 करोड का, और एक अप्रेल COVID के बाद में, इसने ये साल में दंदा किया 10,47 का, COVID के टाइम पर इसने बिजनेस अपने non-COVID टाइम से ज़्यादा किया हुआ है, ग्रो कर रहे है नहीं कर रहे है कंपनी, 10 परसंड का इसमें ग्रो थे, एर ये जो इसका इंकम है न, ये एक 2-3 क्वार्टर का ही है, एक क्वार्टर तो इसका बेकार ही गया, समझ लीजी, और अप्रेटिंग प्रोफिट के अगर बात करना, तो 1028 से 1571 करोड करोड कहुंचा है, 52% का उच्छाल, सिरफ मार्क हाय है इंट्रेस्ट में इसने, 19 करोड क ये इंट्रेस्ट पे किया है, 2019 में के फाइनिंशियल एर में, और 2020 के फाइनिशियल एर में, systरी, और 2021 का जो फाइनिंशियल एर है, यहाँ पर 72.68 करोड इसने interest पे किया हुआ, अच्छा का सा, 200 के से उपर, परसं का उच्छाल है है, इसने पे किया है, जिसकी वज़ा से प परक नहीं पड़ा इसको से profitability में, 735 करोड का profit इसका 2020 के जो financial year में था और 1044 करोड का जो है इसने 2021 के financial year में profit किया, 42% का इसमें growth है, इतना ज्यादा interest पे करने के बाद में 42% का growth है, इसका मतलब क्या है कि interest बहुत जल्दी है, clear कर देगी, जो इसका debt है वो कम कर देगी धीरे धी operating profit margin भी अच्छे खासे बड़े है, 11% से 15% हुआ है, 4% का growth है, अब इसके share holding pattern की बात करते है, majority shareholder इसकी promoter ही है, promoter का जो stick है, 59.5% है, promoter जो होते हैं, जो main director, board of director के जो head होते हैं, वो promoter बोला जाता है, यानि कि जो company का simple cdc वात हमां, जो owner है company का, वो promoter होएगा, pledge promoter holding वगे बिल्कुल भी नहीं है, mutual fund के जो है, 25 schemes के अंदर में, 25 schemes के अंदर में ये company exist करती है, जिसका जो total stake holding है mutual funds के पास में, 2.24% है, FIS के पास में इसका अच्छा खासा stake है, 24.91%, 622 FIS ने इस company के अंदर में invest किया हुआ है, आपको एक शीच बता दू, foreign institutional investor जो है, किसी भी company में heavily, generally, जब invest करते हैं, तो उस company का growth potential देखके वो करते हैं, वो financial भी नहीं देखते हैं, वो company का थोड़ा सा debt बगहरा देखते हैं, और past performance देखते हैं, और brand equity देखते हैं, अगर ये उनको बैठ गया, तो वो आगे की growth देखके काम करते हैं, FIS बहुत smart होते हैं, DIS से भी smart होते हैं अगर ये लोग किसी company में invest कर रहे हैं, तो ये मान लेजिए कि उसका growth potential पूरा इनको पता है, आप आख बन करके पैसा लगा लो, जिस company में FIS का 20% से उपर का stake है, और promoter holding भी अच्छी होनी जी, ये प्रमोटर holding कुछ भी नहीं है, और FIS का लगा हुआ है, उसमें नहीं, promoter holding holding भी अच्छी हो, FIS ने भी अच्छा पैसा लगाया और girvy भी नहीं हो, ये चीज़ें ध्यान में रखनी है, और promoter में जो highest holding है, ये QRG Enterprises Limited के नाम से है, और अगर इसमें highest public shareholder की बात करा है, तो नालंदा India Equity Fund Limited जो है एक company है, इसने 75% का जो stake है, इस company में लिया हुआ है, ये company ये एक large-scale company है, 44,344 करोड का market के पर, 33,310 करोड का जो है, इसका enterprise value है, number of shares इसके 62 करोड है, P.E. इसका 61 है, price to books का बार है, ज्यादा ही है, लेकिन ये premium पर ही मिलता है, ये sector का जो share है, face value इसका 1 है, dividend yield इसकी कुछ भी नहीं है, 0 ही समन लीजे, इसको dividend जाद देती है company, book value इस इसका 82 है मात्र, cash इसके पास में अच्छा खासा है cash rich company है दोस्तों, 1106 करोड इसके पास में cash है, लेकिन debt इसके पास मात्र और मात्र 72.37 करोड है, हो सकता है, ये साल में इसने interest ज्यादा पी गया, debt इसका बड़ा हो गया इस साल में, वैसे cash rich company है, ये जो data, ये last year का data इसमें है, earning per share इसका 16 है, return on capital employed इसका 22% है, return on equity इसका 12% है, sales growth इसका negative में है, profit growth इसका 7 है, valuation इसका fair है, ownership इसका stable है, ठीक ताक है, ownership अच्छी है, और efficiency इसकी excellent है, financial very stable है, financial में कभी इसके गया दिक्कत होती नहीं है, अब sample के लिए हम इसका थोड़ा सा जो है quarterly, quarterly नहीं देखेंगे, हम इसका year on year का देखेंगे, ठीक है, confident law सका हूँ, 2016 से 2020 तक का देखते हैं कि क्या growth किया इसने, 2016 में इसने 5348 करोड का दंदा किया, 2017 में बढ़के इसने 635 करोड का दंदा किया, 2018 में इसने 8138 करोड का बिजनस किया, 2019 में इसने 10606 करोड का बिजनस किया, यानि कि 2016 से 2019 तक ये company डबल दना करने लगी थी, मार्च में 2020 का जो 2019 में जो था financial year जो था, उसमें थोड़ा सा इसने business कम किया था, जैसा कि हमने पहले देखा था ratio वगरा कैलकुलेट करके 9429 का, तो इस वज़े से थोड़ा सा इसमें growth में कमी आ गई, 2019 में performance इसने अच्छा ने किया, overall अगर ये साल निकाल दिया जाए, 2020 का जो साल है, sorry, ये अगर निकाल दिया जाए, तो company अभी 2021 तद भी permanent जो है, इसी तरीकी की performance करती है, ये COVID के बावजुद, तो आगे और अच्छा क growing when at profit, उसका margin जो है, इसने कम करते करते, competition ज्यादा हो गया न, बहुत चाइना हो गया रखियो जैसे, अब profit जो होगा, अब होगा इस company को, premium company है भई या, तो intrinsic value के उपर ही है, return versus rate की अगर बात करें, तो 10 साल में 12% का, 1200% का return दिया, बारे गुना आपका पेंसा कर दिया है, और अभी तो इसमें कर सकते हैं, मैं खुद करने वाला है, और red flag वगएरा की कोई बात नहीं है, company genuine है, reputed नाम है, brand equity गाए अच्छी है, तो दोस्तों कैसा लगा, आज का वीडियो, वीडियो पसंद आया, तो like कीजिए, आपके दोस्तों के साथ में share कीजिए, और comment कीजिए और thank you so much for watching this video